मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आज के दिन का पूरे देश को बेश सबरी से इंतजार रहा है, कितने महिनों से देश के हर घर में बच्चे, बूड़े, जबान, सभी की जुबान पर यही सवाल था कि कोरोना की वैक्सिन कब आएगी, तो अब कोरोना की वैक्सिन आ गई है, बहुत कम समय में आ गई है, अब से कुछी मिनिट बाद भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण भ्यान शुरू होने जा रहा है, मैं सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, आज वो वैज्ञानिक वैक्सिन रिसर्च से जुड़े अनेकों लोग विशेस रुप से प्रसमसा के हकदार है, जो बीते कई महिनों से कोरोना के खिलाप वैक्सिन बनाने में जूटे थे, दिन राद जूटे थे, न उन्होंने त्योहार देखा है, न उन्होंने दिन देखा है, न उन्होंने रात देखी है, आम तोर पर एक वैक्सिन बनाने में बर्सों लग जाते हैं, लेकिन इतने कम समय में, एक नहीं, दो दो मेड इन इंडिया वैक्सिन तयार हुई है, इतना ही नहीं, कई और वैक्सिन पर भी, काम तेज गती से चल रहा है, ये भारत के सामर्थ, भारत की वैज्ञानिक दक्षता, भारत के टैलेंट का जीता जाकता सबूत है, ऐसी ही उपलब्दियों के लिए, राष्ट्र कभी, राम धारीशी दिनकर जी ने कहा था, मानव, मानव जब जोड लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है, भाय और भेनों, भारत का टीका करन अभियान, बहुत ही मानविय और महत्वपूर सिद्धानतों पर आधारित है, जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है, उसे सबसे पहले करोना का टीका लगेगा, जिसे करोना संक्रमन का रिक्स सबसे ज़्यादा है, उसे पहले टीका लगेगा, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेश हैं, अस्पताल में सफाई कर्मी हैं, मेडिकल, पेरामेडिकल स्टाफ हैं, वो कॉरोना की वैक्षिन के सबसे पहले हकदार है चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो, या फिर प्रावेट में, सभी को ये वैक्षिन प्राफ्विक्ता पर लगेगी इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा, जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फायर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए, इन सभी को ये वैक्षिन प्राफ्विक्ता पर लगेगी और मैंने जैसा पहले भी कहा है, इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है, इन सभी के वैक्षिनेशन का खर्च भारत सरकार द्वारा उठाया जाएगा, साथियों, इस टीका करण अभियान की पुक्ता तैयारियों के लिए, राज्य सरकारों के सहयोग से, देश के कोने कोने में ट्राइल्स किये गए हैं, ड्राइ रंस हुए हैं, विशेश तोर पर बनाए गए कोविन डिजिटल प्लेटफोर्म में, टीका करण के लिए, रेजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है, आपको पहला टीका लगने के बाद, दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी, और मैं सभी देश वास्यों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूँ, कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है, एक डोज ले लिया और फिर भूल गए, ऐसे आग गलती मत करना, और जैसा एक्सपर्स कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच, लगभग एक महिने का अंतराल भी रखा जाएगा, आपको ये भी याद रखना है, कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही, आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी, इसलिए टीका लगते ही, आप असावधानी बरतने लगें, मास निकाल कर रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा, मैं प्रांसना करता हूँ, मत करिएगा, और मैं आपको एक और चीज बहुत आगरत से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ, आपने करोना का मुकामला किया, वैसे ही धैरिया, अब वैक्सिडेशन के समय भी दिखाना है, साथियों, इतिहास में इस प्रकार का और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान पहले कभी नहीं चलाया गया है, ये भ्यान कितना बड़ा है, इसका अंदाज आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं, दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं, जिनकी संख्या तीन करोड से कम है, और भारत वैक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही तीन करोड लोगों का टिका करन कर रहा है, दूसरे चरण में हमें इसको तीस करोड की संख्या तक ले जाना है, जो बुजूर्ग हैं, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले चरण वाले चरण में ठीका लगेगा, आप कल्पना कर सकते हैं, तीस करोड की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका, और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिन की आबादी इन से ज़्यादा हो, इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है, और इसलिए ये अभ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है, और मैं देश वाज़ियों को एक और बात कहना चाहता हूँ, हमारे वेज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और अप्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए, तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है, इसलिए देश वाज़ियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अफ्वाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है, साथियों, भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक, हमारा मेडिकल सिस्टिम, भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है, और पहले से हैं, हमने विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है, मेरे प्यारे देश वास्यों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्ब करेगा, कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को, जो जीवन रक्षक टीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं, भारत की सक्त वैज्वानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं, भारत के वैज्वानिकों को, और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विश्वसक्यता पर, दुनिया का इविश्वास, मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है। इसकी कुछ और खास बाते हैं, जो आज मैं देश्वास्यों को जुरूर बताना चाहता हूं। ये भारतिये वैक्सिन, विदेशी वैक्सिनों की तुन्ना में बहुत सस्ती हैं। और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है। विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी हैं, जिसकी एक डोज पांच हजार रुपिया तक में हैं, और जिसे माइनस सेवेंटी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है। माइनस सेवेंटी डिग्री वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई गयी हैं, जो भारत में बर्सों से ट्राइड और टेस्टेड है। इए वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांस्पोर्स्टेशन तक भारतीय स्थीतियों और परिस्थितियों के अनुकूल है। यही वैक्सिन अब भारत को कोरोना के खिलाब लड़ाई में निरनायक जीत दिलाएगी। साथियों कोरोना से हमारी लड़ाई आत्म विस्वास और आत्म दिरभरता की रही है। इस मुश्किल लड़ाई से लड़ने के लिए हम अपने आत्म विस्वास को कमजोर नहीं पढ़ने देंगे। यह प्राण हर भारतीय में दिखाई दिया है। संकत कितना ही बड़ा क्यों नहों। देश वास्चों ने कभी आत्म विस्वास खोया नहीं। जब भारत में कोरोना पहुचा तब देश में कोरोना टेस्टिंग की एक ही लेप थी। हमने अपने सामर्थ पर विश्वास रखा और आज 23 से ज़्यादा लेप्स का नेटवर्क हमारे पास है। शरुआत में हम मास्क, PPE कीट, टेस्टिंग कीट्स, वेंटिलेटर्स जैसे जरूरी सामान के लिए भी विदोशों पर निर्भर थे। आज इन सभी सामानों के निर्माण में हम आत्म निर्भर हो गए हैं और इनका निर्याद भी कर रहे हैं। आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की इसी ताकत को हमें टीका करन के इस दौर में भी ससक्त कर रहा है। साथियों महान तेलुगु कभी स्री गुराजाडा अप्पाराव ने कहा था। सौंत लाभं कौंत मानुकु पवरू गुवाडि की तोडू पाडवोय। देश मंटे मट्टी कादोई देश मंटे मनुशलोय। यानि हम दूसरों के काम आएं ये निस्वार्त भाव हमारे भीतर रहना चाहिए। राष्ट सिर्व मित्ती, पानी, कंकड, पत्तर से नहीं बनता बलकि राष्ट का अर्थ होता है हमारे लोग। कौरोना के विरूद लडाई को संपुर्ण देश ने इसी भावना के साथ लडा है। आज जब हम बीते साल को देखते हैं तो एक व्यक्ति के रूप में, एक परिवार के रूप में, एक रास के रूप में हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ देखा है, जाना है, समझा है। आज भारत जब अपना टीका करन अभ्यान शुरू कर रहा है, तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूँ। कोरोना संकड का वो दौर, जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें, लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सुचते थे। सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देखभाल के लिए जुड जाता है। लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया। अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा। मा परेशान रहती थी, मा रोती थी, लेकिन चाह कर भी कुछ कर नहीं पाती थी। बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी। कहीं बुजुर्ग पिता अस्पतान में अकेले अपनी बीमारी से संगर्स करने को मजबूर थे। संतान चहकर भी उसके पास नहीं जा पाती थी। जो हमें छोड़ कर चले गए, उनको परंपरा के मताबिक वो बिदाई भी नहीं मिल सकी जिसके वो हकदार थे। जितना हम उस समय के बारे में सोते हैं, मन सिहर जाता है, उदास हो जाता है, लेकिन साथियों संकर के उसी समय में, निराशा के उसी बातावर में, कोई आशा का भी संचार कर रहा था, हमें बचाने के लिए, अपने प्रानों को संकर में डाल रहा था, हमारे डॉक्टर, नर्स, परामेडिकल स्टाफ, एम्मिलर्स ड्राइवर, आशा वर्कर, सभाई कर्वचारी, पुलिस के साथ ही, और दूसरे फ्रन्ट लाइन वर्कर्स, उन्होंने, मानवता के प्रती, अपने दाईत्व को प्राश्मिक्ता दी, इन में से अधिकाऊश, तब अपने बच्चों, अपने परिवार से दूर रहे, कई कई दिन तक घर नहीं गए, सैंक्रों साथी ऐसे भी है, जो कभी गर मापस लोटी नहीं आ पाई, उन्होंने एक एक जीवन को बचाने के लिए, अपना जीवन आहुद कर दिया, इसलिए, आज कोरोना का पहला टीका, स्वास्त सेवा से जूड़े लोगों को लगा कर, एक तरह से समाच, अपना रून चुका रहा है, ये टीका, उन सभी साथ्यों के प्रती, कृतग्य राष्ट की आदरांजली भी है, भाईग्य और बहनों, मानव इतिहास में, अनेक विपनाएं आई, महमारी आई, बीशन युद्ध हुए, लेकिन कोरोना जैसी चुनवती की, किसी ने कलपना नहीं की थी, कि येकि ऐसी महमारी थी, जिसका अनुभाव, ना तो साइंस को था, ना ही सोसाइटी को था, तमाम देशों से जो तश्वीर आ रही थी, वो खबरें आ रही थी, वो पूरी दुनिया के साथ साथ, हर भारतिय को विचलित कर रही थी, ऐसे हालात में, दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, भारत को लेकर तमाम आशंकाएं जता रहे थे, लेकिन साथियों, भारत की जीज़ बहुत बड़ी आबादी को हमारी कमजोरी बताए जा रहा था, उसको ही हमने अपनी ताकत बना दिया, भारत ने संबेदन सिल्ता और सहबागीता को लड़ाई का आधार बढ़ाया, भारत ने 2400 गंटे सतक रहते हुए, हर गटना करम पर नजर रखते हुए, सही समय पर सही फैसले लिए, तीस जनवरी को भारत में कोरोना का पहला मामला मिला, लेकिन इसके दो सब्ता से भी पहले भारत एक हाई लेवल कमिटी बना चुका था, पिछले साल आज का ही दिन था, जब हमने भाकैदा सर्वेलांच शुरू कर दिया था, 17 जनवरी 2020 वो तारिक थी, जब भारत ने अपनी पहली एड़वाईजरी जारी कर दे थी, भारत दुनिया के उन पहले देशों में से था, जिसने अपने एरपोर्ट्स पर यात्रियों की स्क्रीनिंग शुरू कर दी थी, साथियों, कोरोना के खिलाब लड़ाई में, भारत ने जैसी इच्छा शक्ति दिखाई है, जो सांज दिखाया है, जो सामुहिक शक्ति का परिचे करवाया है, वो आने वाली अनेग पीडियों के लिए प्रेना का काम करेगा, यात कीजिए, जनता कर फ्योंग, कोरोना के विरूत, हमारे समाज के सैयम और अनुसाचन का भी परिक्षन था, जिसमें हर देश वासी सफल हुआ, जनता कर फ्योंग देश को मनोवेज्ञानिक गुरुप से लौकडाउन के लिए तयार गिया, हमने ताली, थाली और दिया ज़ला कर देश के आत्म विश्वास को उचा रखा, साथियों, कोरणा जैसे अंजान दुश्वन जिसके एक्षन रियक्षन को बड़े बड़े सामर्थमान देश नहीं भाप पा रहे थे, उसके आक्रमन, उसके संक्रमन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका ही यही था, कि जो जहां है, वो वही रहे, इसलिए देश में लॉक्डाउन का फैसला भी किया गया, यह निर्णे आसान नहीं था, इतनी बड़ी आबादी को घर के अंदर रखना असंभाव है, इसका हमें एसास था, और यहां तो देश में सब कुछ बंद होने जा रहा था, लॉक्डाउन होने जा रहा था, इसका लोगों की रोजी रोटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अर्थ व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका आकलन भी हमारे सामने था, लेकिन देश ने जान है, तो जहान है के मंतर पर चलते हुए, प्रत्य भारत्य का जीवन बचाने को सरवोच प्राठ्विक्ता दी है, और हम सभी ने ये देखा है, कि कैसे तुनंत ही, पुरा देश, पुरा समाज, इस भावना के साथ खड़ा हो गया, अनेकों बार, छोटी छोटी लेकिन महत्वपन चीजों की जानकारी देने के लिए, मैंने भी अनेक बार, देश वासियों के साथ सीधा समबाद किया, एक तरफ, जहां गरीबों को मुप्त भोजन की ववस्ता की गई, तो वहीं दूर, सब्जी, राशन, गैस, दवा, ऐसी जरूरी चीजों की सुचारू आपरती सुनिशित की गई, देश में ववस्ताएं ठीक से चलें, इसके लिए, ग्रह मंतावे ने ट्वेंटी फॉर बाइ सेवन कंट्रोल डूरूम सुरू किया, जिस पर हजारों कॉल्स का जवाब दिया गया, लोकों को समाधान दिया गया, साथ क्यों कॉरोना के विरूत इस लड़ाई में हमने कदम कदम पर दुनिया के सामने उदाहरन प्रस्तुत किया है, ऐसे समय में जब कुछ देशों ने अपने नागरिकों को चीज में बढ़ते कॉरोना के बीच छोड़ दिया था, तब भारत चीन में फसे हर भारतियों को वापस लेकर आया, और तिप भारत के ही नहीं, हम कई दूसरे देशों के नागरिकों को भी वहां से वापस निकाल करके लाए, कुरुना काल में वंदे भारत मिशन के तहत 35 लाग से जादा भारतियों को विदेशों से भारत लाया गया मुझे आध है एक देश में जब भारतियों को टेस्ट करने के लिए मशीना कम पढ़ रही थी तो भारत ने पूरी टेस्टिंग लैब यहां से वहां भेज करके उसको महां सजाया लगाया ताकि महां से भारत आ रहे लोगों को टेस्टिंग की दिक्कत ना हो साथियों भारत ने इस महामारी से जिस प्रकार से मुकाबला किया उसका लोहा आज पुरी दुनिया मान रही है केंद्रों राज्य सरकारे स्थानिय निकाएं हर सरकारी संस्थान सामाजिक संस्थाएं कैसे एक जुट होकर बहतर काम कर सकते हैं ये उदाहरण भी भारत ने दुनिया के सामने रखा इसरों, डियारियों, फोच से लेकर किसानों और समीकों तक सभी एक संकल के साथ कैसे काम कर सकते हैं ये भारत ने दिखाया है दोगज की दुरी और मास्क है जरूरी उस पर फोकस करने वालों में भी भारत अग्रणी देशों में रहा भाई और भेनों, आज इनी सब प्रयासों का परणाम है कि भारत में कोरोना से होने वाली मृत्यू की दर कम है और ठीक होने वालों की दर बहुत अधीक है देश के कई जीले ऐसे हैं जहां एक भी व्यक्ति को हमें कोरोना की वज़े से खोना नहीं पड़ा इन जीलों में हर व्यक्ति कोरोना से ठीक होने के बाद अपने घर पहुंचा है बहुत से जिले ऐसे भी हैं जहां बीते दो सप्ता से कोरोना संक्रमन का एक भी केस नहीं आया है जहां तक की लॉक्डाउन के से प्रभावित अर्थे ववस्ता की रीकवरी में भी भारत दुनिया में आगे निकल रहा है भारत उन गीने चुने देशों में हैं जिसने मुश्टिल के बावजूत दुनिया के एक सो पचास से जादा देशों में जरूरी दवाएं और जरूरी मेडिकल सहायता पहुँचाई पैरासिटमल हो, हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन हो, टेट्सिंग से जुड़ा सामान हो, भारत ने दूसरे देश के लोगों को भी बचाने की हर संभव कोशिश की आज जब हम अपनी वैक्सिन बना ली है, तब भी भारत की तरफ दुनिया आशाव और उमीद की नजरों से देख रही है हमारा टीका करन अभ्यान जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, दुनिया के अनेक देशों को हमारे अनुभव का लाब मिलेगा भारत की वैक्सिन हमारी उत्पादन छमता, पूरी मानवता के हित में काम आए, यह हमारी प्रतिबद्दता है भाई और भेनों, यह टीका करन अभ्यान अभी लंबा चलेगा हमें जन जन के जीवन को बचाने में योगदान देने का मोका मिला है और इसलिए इस अभियान से जुड़ी प्रक्रिया को, उस प्रक्रिया का हिस्सा बनने के लिए भी देश में वॉलेंटियर आगे आ रहे हैं, मैं उनका स्वागत करता हूँ, और भी अधिक वॉलेंटियर्स के हो मैं अपना समय सिवाकारे में जोडने के लिए जरूर आगरह करूँगा हाँ, जैसा मैंने पहले कहा, मास्क, दोगज की दूरी और साफ सफाई, ये टीके के दोरान भी और बाद में भी जरूरी रहेंगे टीका लग गया, तो आज का आर्थ ये नहीं कि आप करोना से बचाव के दूसरे तरीके छोड़ दें अब हमें नया प्राण लेना है, दवाई भी, कड़ाई भी, दवाई भी, कड़ाई भी आप सभी स्वस्त रहें इसी कामना के साथ इस टीका करन भीयान के लिए पूरे देश को बहुत पहुत सुपकामना है देता हूँ देश के वैज्यानिकों का, रिसर्चर्स का, लेब में जुड़े हुए सब लोगों का, जुन्होंने पूरे साल एक रुशी की तरह अपनी लेब में जीवन खपा दिया, और ये वैक्सिन देश और मानुता को दी है, मैं उनको भी विशेश रुप से अभिनंदन करता हूँ, उनका अभार व्यक्त करता हूँ, मेरी आप सब को बहुत बहुत शुपकामना है, आप जल्दस इसका लाब उठाएं, आप भी स्वस्त रहें, आपका परिवार भी स्वस्त रहें, पुरी मानवजात इस संकट की ग बहुत बहुत धन्यवाद। सर्वे भवन तो सुकिनाह, सर्वे संतो निरामया सर्वे भवन तो सुकिनाह, सर्वे संतो निरामया सर्वे भवन तो सुकिनाह, सर्वे संतो निरामया सर्वे भवन तो निरामया सर्वे भवन तो सुकिनाह, सर्वे संतो निरामया सर्वे भवन तो सर्वे भवन तो सुकिनाह, सर्वे संतो निरामया तो देश भर में कोरोना वाक्सिनेशन की आज से शुरूआत हो गई है, प्रदान मंतरी मोदी सबसे बड़ा वाक्सिनेशन आपको उता दें यहां पर 51 लाख 82 हजार है